हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। सो दोस्तों, इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले ज़रूर कहना चाहूँगा, आज के दिन भी जितने सारे वीडियोज़ हैं उन सारे वीडियो की लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है। सो ज़रूर इन सारे वीडियोज़ को स्टडी कर लेना। फर्स्ट टाइम विजिट किया जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना and free stock market classes इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हो, फॉलो कर सकते हो, लिंक ऊपर आई बटन पे या नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। सो चलिए दोस्तों, इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। एंड अगर मैं यहाँ पे बात करूँ, राकेश झुनझुनवाला बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर यहाँ पे बन चुके हैं। आज ही के दिन टाटा मोटर्स के बारे में भी आप लोगों ने ज़रूर वीडियो को देखा होगा, अगर नहीं देखा है तो देख लेना। उन्होंने भी वहाँ पे अच्छी खासी प्रॉफिट बुकिंग की है, 50 लाख तक के शेयर्स उन्होंने यहाँ पे बेचे भी है, 150 करोड़ के आसपास वहाँ पे हम कह सकते हैं प्रॉफिट बुकिंग उन्होंने की है। उसी के साथ साथ RJ का एक बहुत ज़बरदस्त इंटरव्यू जो अभी अभी यहाँ पे हम लोग को देखने को मिला था, मोतीलाल ओसवाल के साथ जो हुआ था, वो भी गजब का हम लोग को चर्चे में देखने को मिल रहा है, क्योंकि उन्होंने कुछ बातें यहाँ पे सामने रखी हुई है। मैं अगेन कहना चाहूँगा दोस्तों, जो भी बातें हैं वो RJ ने खुद इंटरव्यू में यहाँ पे बताई हुई है कि उनको क्या-क्या चीज़ें यहाँ पे लगती है। उनको सवाल पूछा जाता है कि उनको कौन से स्टॉक्स अच्छे लगते हैं। ऑब्वियसली वो एग्जैक्टली इंडिविजुअल स्टॉक्स के नाम नहीं लेंगे, बट कौन सा सेक्टर वहाँ पे वो बुलिश है हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं। उसी के साथ साथ अभी जो फिलहाल IPO जो बाज़ार में यहाँ पे चल रहे हैं उसके बारे में RJ को क्या प्रॉब्लम है, उन्होंने उसके बारे में भी यहाँ पे बातें की है। सो जो भी बातें हैं वो डेफिनेटली RJ ने यहाँ पे बताई हुई है, तो उसी को मैं आसान भाषा में आप लोगों तक पहुँचाने की कोशिश करने वाला हूँ। उसी के साथ साथ हम इनडायरेक्टली भी कह सकते हैं कि RJ ने यहाँ पे ITC के बारे में भी यहाँ पे क्या बोला है, एंड उसी के साथ साथ ये जो बुल रन है क्या वो यहाँ पे रुक जाएगा या फिर आगे कंटिन्यू करेगा, इस बात का भी जिक्र RJ ने अपने इस इंटरव्यू में किया हुआ है। सो बहुत लंबा इंटरव्यू है, बट आप लोगों को इस 10 मिनट के वीडियो में सारी बातें क्वेश्चन एंड आंसर के फॉर्म में मिल जाएगी। सो चलिए दोस्तों, यहाँ पे इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। RJ ने क्या-क्या बातें बोली उनको यहाँ पे देख लेते हैं। सो दोस्तों, हमेशा की तरह सबसे पहले यही पूछा गया कि कौन से सेक्टर के ऊपर, ऑब्वियसली स्टॉक तो पूछेंगे नहीं, तो RJ ने ये बहुत अपने पहले इंटरव्यू में भी बहुत बार ये चीज़ों का जिक्र किया है। उन वही सवाल का जवाब हम लोग को कंटिन्यू होते हुए देखने को मिल रहा है। वो यहाँ पे फिलहाल मेटल एंड जो बैंक्स है उनको यहाँ पे फेवर यहाँ पे कर रहे हैं, एंड किसके ऊपर, over the new age technology. New age technology के स्टॉक्स जो बहुत ही ज़्यादा फिलहाल पॉपुलर होते हुए देखने को मिल रहे हैं, उससे ज़्यादा मैं तो मेटल एंड बैंक्स को ही प्रेफर करूंगा। ये RJ ने अपने इंटरव्यू में यहाँ पे बोला हुआ है, आप लोग यहाँ पे पढ़ सकते हो। I think I will much better returns from the metals and other sector such as bank, ये RJ ने यहाँ पे बोला हुआ है। एंड ये बातें उन्होंने तब बोली हुई है जो कि अगर हम लोग यहाँ पे बात करें जो IPO से रिलेटेड सवाल उनको पूछा गया था तभी से रिलेटेड ये बात उन्होंने कही हुई है। मतलब अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो उन्होंने यहाँ पे बताया हुआ है जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हो, उनको पूछा गया कि IPO के बारे में जो आप देख रहे हो कि हर वक्त जो भी IPO आ रहा है हर कोई हिट हो चुका है। अभी तक तो हम लोगों ने सारे IPO को हिट ही होते हुए देखने को मिला है। एंटोनी वेस्ट वाला IPO जो भरा भी नहीं था पहले टाइम पे, इस बुल रन में वो भी IPO पूरा ओवर सब्सक्राइब हो गया। मतलब लिस्टिंग गेन तो हर IPO में बना ही है, अनटिल एंड अनलेस मार्केट में कुछ हो जाए, बट लिस्टिंग गेन तो यहाँ पे हर IPO को मिल रहा है। सो इसके ऊपर RJ ने कुछ बातें यहाँ पे कही है एंड RJ ने इस चीज़ के ऊपर नेगेटिवली रिएक्शन दिया है। मतलब अगर आप लोग यहाँ पे देखोगे RJ ने क्या बातें कही है, उन्होंने कही है कि सबसे पहले वो उनकी पार्टी है ही नहीं, पार्टी मतलब वो आईपीओस को ज़्यादा प्रेफर करते नहीं। जैसे मैंने कहा था कि बड़े लोग आईपीओस को यूजुअली अवॉइड करते हैं। देन अगर हम लोग बात करें, ये देखिए उन्होंने कहा कि वो वहाँ पे जाते ही नहीं है, बट कुछ पॉइंट्स उन्होंने यहाँ पे ऐड करके यहाँ पे बताए हुए हैं। जैसे कि अगर हम लोग बात करें रिसेंटली, आप देख सकते हैं टॉकिंग अबाउट द रिसेंटली जो IPO यहाँ पे देखने को मिला है, कौन सा, ZOMATO का। तो आप देख सकते हैं साफ शब्दों में लिखा हुआ है, मैं कोई एडिशंस नहीं कर रहा हूँ। The BIG BULL said that उनको ZOMATO के IPO में लगभग 20% का अपसाइड नजर आ रहा है। IPO में मतलब स्टॉक्स की बात होगी, बट अगर ये गिरेगा तो उन्होंने कहा ये लगभग 60% पोटेंशियल डाउनसाइड है इस कंपनी में। ये RJ ने यहाँ पे बताया हुआ है, ये मैं नहीं कह रहा हूँ, ये RJ ने बातें बताई हुई है, आप देख सकते हैं। And this is driven by discounting next 15 years, ये भी चीज़ उन्होंने यहाँ पे ऐड करके बोल दी है। सो एक हम कह सकते हैं ZOMATO का IPO बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर हो चुका है। आप लोगों ने देखा होगा जो ओवर सब्सक्रिप्शन हम लोग को देखने को मिला है वो बहुत ही ज़्यादा पैमाने के ऊपर देखने को मिला है। एंड उसके ऊपर RJ की अगर हम लोग बात करें तो उन्होंने ये बातें फिलहाल सामने रखी हुई है। और भी कुछ पॉइंट्स उन्होंने यहाँ पे कहे हैं, हम लोग प्रॉपरली अच्छे फॉन्ट्स में यहाँ पे थोड़ी सी उन बातों को देख लेते हैं। ठीक है, ये वाला आर्टिकल परफेक्ट रहेगा, अभी आप लोगों को अच्छा देखने को मिल रहा होगा। सो शुरुआत तो वही है RJ की अगर हम लोग बात करें कि उन्होंने कहा है कि, अ, मेटल एंड बैंक्स में वो यहाँ पे निवेश करना पसंद करेंगे, इससे अच्छा न्यू एक टेक्नोलॉजी से अच्छा तो इधर ही पैसा बनेगा, उन्होंने यहाँ पे फिलहाल तो बन मतलब बताया हुआ है। जो इंडिया का जो प्राइमरी मार्केट है IPO वाला, वो कुछ ज़्यादा ही भागते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है, उससे अच्छा स्टेबल मार्केट यही नज़र यहाँ पे आ रहा है। जो चीज़ें अभी तक मैंने आपको दिखाई थी आप देख सकते हो, वही चीज़ें आप लोगों को देखने को मिल रहा है। उन्होंने ये भी कहा है दिस पार्टी, मतलब ये जो न्यू एज IPO वाले will pop some time, ये भी RJ ने फिलहाल यहाँ पे बताया हुआ है। सो दोस्तों इतना ज़बरदस्त तीखा बयान उन्होंने यहाँ पे किया है कि मतलब उनको लगता है उनके स्टडीज़ के हिसाब से, देखिए हर एक का अपना अपना ओपिनियन होता है एंड हर कोई इंसान है, ऐसी कोई बात नहीं कि RJ का रिकॉर्ड 100 आउट ऑफ 100 है, वो, वो भी बहुत बार गलत यहाँ पे जा चुके हैं। सो किस, किस हद तक कौन सी चीज़ों को आप लोगों ने नोट करना है वो आपके ऊपर रहता है, बट येस डेफिनेटली हम लोगों ने सुनना भी होता है कि इसके पीछे के कारण क्या है। ऐसे ही थोड़ी ना हम लोग हवे में बोलेंगे कि ये स्टॉक मल्टी बैगर बनेगा या फिर ये स्टॉक नीचे जाएगा करके। सो यहाँ पे RJ ने कुछ अपने बयान भी यहाँ पे दिए हुए, जैसे कि ये जो न्यू एज टेक्नोलॉजी है, मतलब ये ZOMATO से रिलेटेड बात करें, या फिर उन्होंने ये भी कहा है कि ये जो अभी के जो अगर आप लोग सेंटिमेंट्स देखोगे, जो इन्वेस्टर की अगर हम लोग बात करें, मैक्सिमम लोग यहाँ पे वैल्यूएशंस को देख ही नहीं रहे।
अगर हम लोग बात करें तो वैल्यूएशन परफॉर्मेंस कंपनीज के देख ही नहीं रहे, हर कोई यहाँ पे पैसा लगा रहा है। प्राइमरी मार्केट की बात करें एंड यहाँ पे पैसा कमा रहा है, बस यही चीज़ फिलहाल यहाँ पे बाजार में चलती हुई देखने को मिल रही है। एंड इसी चीज़ को देखकर अगर आप देखोगे तो पेटीएम भी यहाँ पे अभी बाजार में आ रहा है, राइट। उसी के साथ साथ मोबीक्विक की अगर हम लोग बात करें, ZOMATO, तो पॉलिसी बाजार, ये सारे अभी IPO इसीलिए बाजार में उतारे जा रहे हैं क्योंकि ये रैली में सब हर कोई वैल्यूएशन की बात ही नहीं कर रहे, सिर्फ देख रहा है। और मैं भी आप लोगों को वही दिखा रहा हूँ, ग्रे मार्केट प्रीमियम अच्छा है, एंटर कर लो, बात खत्म। तो इसी चीज़ के चलते मतलब ये RJ को ये बात खटक रही है, ये उनके बातों से हम लोग को पता चलता है। देन अगर हम लोग उसी के साथ साथ उन्होंने कुछ और पॉइंट्स ऐड किए, जैसे कि अगर हम लोग देखें ह्यूज रिस्पांस देखने को हम लोग को मिला है। ह्यूज रिस्पांस किसको, अगर हम लोग बात करें तो यहाँ पे ZOMATO की यहाँ पे बात हो रही है। इतना ज़बरदस्त रिस्पांस कि हम लोग कह सकते हैं IPO received a bid worth rupees two lakh crore. ये जो तीन दिन की अगर हम लोग बात करें, एंड ऐसे कंपनी की अगर हम लोग बात करें जो कि अगर हम लोग फिलहाल की जो सिचुएशन है उसमें लगभग 9,375 करोड़ के लॉस में यहाँ पे फिलहाल चल रही है। सो इतना बड़ा रिस्पॉन्स देखने को मिल रहा है, तो इसीलिए यहाँ पे RJ ने इस चीज़ को यहाँ पे फिलहाल तो विरोध किया हुआ है। उसी के साथ साथ अगर हम लोग बात करें ZOMATO का IPO, मैं आप लोगों को ये भी दिखाने वाला हूँ लेटेस्ट ग्रे मार्केट प्रीमियम क्या है वो भी हम लोग यहाँ पे देख लेंगे। सो, यहाँ पे अगर हम लोग बात करें, RJ ने कुछ और भी बातें यहाँ पे बताई हुई है, जैसे कि आप देख सकते हैं, देखिए वैल्यूएशन से रिलेटेड उन्होंने इन पॉइंट्स को पकड़ कर रखा हुआ है। उसी के साथ साथ प्रॉफिटेबिलिटी ट्रैक रिकॉर्ड की अगर हम लोग बात करें, लैक ऑफ, लैक ऑफ मतलब वो है ही नहीं, जैसे हम लोगों ने यहाँ पे देख लिया कि कंपनी लगातार लॉस में ही देखने को मिल रही है। हाँ, रिकवरी थोड़ी बहुत देखने को यहाँ पे मिल रही है, बट एक लॉस मेकिंग कंपनी में इतना ज़बरदस्त रिस्पॉन्स तो ये जस्टिफाइबल नहीं है। वैल्यूएशन के हिसाब से भी जो चीज़ें यहाँ पे देखने को मिल रही है उसके हिसाब से ये बातें यहाँ पे देखने को मिल रही है। उसी के साथ साथ अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो आप लोग देख सकते हो और भी आगे कुछ यहाँ पे बातों को लिखा गया है, जैसे कि अगर हम लोग बाकी भी आईपीओस की बात करें जो कि टेक से रिलेटेड ही, जितने भी ये स्टार्टअप से रिलेटेड अभी जो आने वाले भी है, पेटीएम की अगर हम लोग बात करें या फिर पॉलिसी बाजार की भी अगर हम लोग बात करें तो RJ का एक ही बयान है कि ये इनके वैल्यूएशंस प्रॉपर नहीं है, इसके चलते वो फिलहाल यहाँ पे IPO में वैसे भी बड़े इन्वेस्टर जाते नहीं, इसलिए वो यहाँ पे इग्नोर ही करना पसंद कर रहे हैं। सो, ये बातें RJ ने यहाँ पे फिलहाल IPO के बाजार के लिए यहाँ पे कही है, ZOMATO के लिए यहाँ पे कही है। एंड उसी के साथ साथ उन्होंने ये भी कहा है, झुनझुनवाला सेड अगेन आप देख सकते हो, except for the new age companies, मतलब आईपीओ की ही बात हो रही है। एंड उसी के साथ साथ क्रिप्टोज, क्रिप्टोज को छोड़ दें एंड ये जो नई कंपनी बाजार में अभी लिस्ट हो रही है बहुत ही ज़बरदस्त धमाके की ओर, इन चीज़ों को छोड़कर अगर हम लोग बात करें everything else is good in this market, सब कुछ यहाँ पे बढ़िया है, आप लोग बाकी कंपनीज के साथ यहाँ पे जा सकते हो। ये RJ ने थम्सअप यहाँ पे दिया है। एंड खास करके कौन सा मेटल एंड बैंक सेक्टर को उन्होंने यहाँ पे हाईलाइट, स्पेसिफिकली हाईलाइट करके यहाँ पे बोला हुआ है।
देन उसी के साथ साथ जो RJ की बातचीत हम लोग को देखने को मिली इंटरव्यू में, उसमें हम लोग को ये भी एक बात को मतलब पता चल जाता है कि RJ यहाँ पे जो सरकार का जो हेल्थ से रिलेटेड जो बातें, फिस्कल हेल्थ से रिलेटेड जो बातें हम लोग को देखने को मिल रही है वो बहुत ही अच्छी खासी यहाँ पे देखने को मिल रही है। उससे रिलेटेड उन्होंने सरकार की यहाँ पे तारीफ की है। सो शायद से हम लोग कह सकते हैं कि हेल्थ से रिलेटेड भी, हेल्थ सेक्टर से रिलेटेड भी RJ यहाँ पे हम लोग को थोड़ा बहुत पॉजिटिव यहाँ पे होते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं, राइट। उसके पहले भी हम लोगों ने देखा है लुपिन जैसा फार्मा सेक्टर का स्टॉक उनके पास है, फोर्टिस हेल्थ केयर भी उन्हीं के पोर्टफोलियो में है, उसी के साथ साथ जुबिलेंट फार्मा भी उन्हीं के पोर्टफोलियो में। तो शायद से हम लोग कह सकते हैं कि हेल्थ सेक्टर से रिलेटेड भी उनका थोड़ा बहुत हम लोग को यहाँ पे पॉजिटिव रुझान देखने को यहाँ पे मिल रहा है। ये उनकी स्टडीज़ है जो कि हम लोग यहाँ पे डिकोड करने की कोशिश यहाँ पे कर रहे हैं। देन टैक्सेस से रिलेटेड नॉर्मल बातें यहाँ पे की है। अभी आ जाते हैं दोस्तों न्यू चीज़ कि उनको ये भी पूछा गया कि रिसेंटली एक ट्रेंड चल रहा है ई एस जी नॉर्म से रिलेटेड अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो आप सभी लोगों को यहाँ पे पता है ई एस जी मतलब ये जो एनवायरनमेंट से रिलेटेड ये जो रूल्स है उसके चलते यहाँ पे बात करें तो आपको यहाँ पे क्या लगता है। तो दोस्तों इस बात का आंसर देते वक्त RJ ने कुछ यहाँ पे बातें कही है। ई एस जी बेस्ड अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो आप सभी लोगों को मैं बताना चाहूँगा ये सिगारेट वाली कंपनी, टबैको वाली कंपनी, राइट, इनको आप लोग पकड़ सकते हैं। अल्कोहल भी इसमें ज़रूर यहाँ पे आ जाएगा। सो RJ ने यहाँ पे बताया कि इन्वेस्टमेंट के पर्पस के हिसाब से आपको यहाँ पे क्या लगता है। तो RJ said the anything that harmful to the health of a human will see reduce investing as a reality of a climate change is sinking in among investors globally. So ये हम लोगों ने इसके पहले भी देखा था कि ग्लोबली भी इन चीज़ों को चेक करोगे आप तो ऐसे टबैको वाली जो भी कंपनीज है उनमें ज़्यादा रुझान हम लोग को अभी देखने को इन्वेस्टर का मिल नहीं रहा है। सो डेफिनेटली ITC हो या फिर वीएसटी इंडस्ट्री हो या फिर गॉडफ्रे फिलिप्स हो, इसके चलते अगर हम लोग बात करें तो RJ ने शायद से इनडायरेक्टली ये बातें यहाँ पे बोली है, आप देख सकते हो। Jhunjhunwala said he would not be apprehensive about buying the cigarette stock if they offer a good opportunity. मतलब आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि वो सिगारेट के स्टॉक्स को यहाँ पे खरीदेंगे ही नहीं अगर अच्छी मतलब अपॉर्चुनिटी भी अगर हम लोग यहाँ पे बात करें फिर भी उनको यहाँ पे सिगारेट स्टॉक्स में इंटरेस्ट ही नहीं है। आप देख सकते हैं मतलब अच्छा ऑफर दे, मतलब अपॉर्चुनिटी भी मिल गई, स्टिल मतलब नॉट इंटरेस्टेड, ये बात है हम लोग यहाँ पे देख सकते हैं। सो डेफिनेटली हम लोगों को कोई RJ को ब्लाइंडली कॉपी करने की ज़रूरत तो है नहीं, हर एक का अपना अपना ओपिनियन रहता है, बट येस एक बहुत बड़े इन्वेस्टर है तो डेफिनेटली इन चीज़ों का मतलब हम लोग ज़रूर स्टडी यहाँ पे कर सकते हैं कि ऐसा उन्होंने क्यों कहने की कोशिश की है। देन जो आखिरी सवाल यहाँ पे पूछा गया था कि करंट बुल मार्केट आपको क्या लगता है, तो उन्होंने एक ही सीधा आंसर यहाँ पे दिया है कि ये किधर भी जाने वाला नहीं, ये बुल मार्केट ऐसे ही यहाँ पे चलने वाला है। सो ये भी उन्होंने इस सवाल का जवाब यहाँ पे दे दिया है।
सो दोस्तों अभी हम लोग आ चुके हैं आखिरी पॉइंट के ऊपर, जहाँ पे ZOMATO का अभी का ग्रे मार्केट प्रीमियम क्या है वो तो फ्लक्चुएटिंग मैनर में रहता है, बट ZOMATO का अगर हम लोग बात करें 20 से 25% के आसपास अभी हम लोग को ग्रे मार्केट प्रीमियम देखने को मिल रहा है। बीच में तो 27% भी गया था। सो हम लोग कह सकते हैं कि बहुत ही ज़बरदस्त अभी ग्रे मार्केट प्रीमियम फिलहाल तो 20-25% के आसपास देखने को मिल रहा है। सो आप सभी लोगों को पता है रिटेल कोटा भी 10% का ही था, तो मिलने के चांसेस तो बहुत ही रह रहे हैं अनटिल एंड अनलेस आप लोगों ने 9-10 डीमैट अकाउंट के थ्रू अप्लाई किया होगा तो, राइट। सो RJ का ZOMATO के ऊपर मतलब क्या सोच है वो उन्होंने सामने रखी है, प्लस ये जो अपकमिंग IPOs है उससे रिलेटेड उनको क्या लगता है, प्लस ये जो अभी अभी IPOs जो बाजार में आए उनसे रिलेटेड क्या लगता है, प्लस ये जो सिगारेट वाली कंपनीज है उनसे रिलेटेड उनको क्या लगता है, एंड बाजार आगे कैसे चलेगा उससे रिलेटेड RJ को क्या लगता है, ये सारी चीज़ें मैंने अभी इस वीडियो में कवर कर ली है। सो ये अगेन कहना चाहूँगा दोस्तों, किसी को भी ब्लाइंडली कॉपी करने की ज़रूरत नहीं होती, हर एक का अपना अपना ओपिनियन रहता है। सो आप भी अपना ओपिनियन कमेंट सेक्शन में ज़रूर यहाँ पे रख सकते हो। पर वीडियो अच्छा लगे, एफर्ट्स अच्छे लगे तो ज़रूर लाइक एंड शेयर कर देना। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video, तब तक के लिए बाय बाय।